हेलो एलेवंट आज फिर से ट्रिवनोमेट्री के ही पार्ट्स को आगे बढ़ाएंगे तो प्यारे बच्चो जैसा कि कुछ बच्चे परिशान हो रहे हैं कि हंजी सर और कितने लंबी क्लास चलेगी तो भाई अभी तो थोड़ी सी लंबी क्लास चलेगी क्योंकि ट्रिवनोमेट्री इतनी जल्दी खतम होने वालों में से नहीं है ठीक है चलिए तो शुरू करते हैं लास्ट क्लास में हम लोगोंने कुछ फॉर्मले पढ़ेते हैं उसको रिवाइस करते हैं साइन ए प्लस बी इस इक्वल टू साइन ए कॉस बी प्लस साइन ए कॉस बी सॉरी गलत बोल दिये मैंने साइन ए कॉस बी प्लस कॉस ए साइन बी साइन ए माइनस बी का फॉर्मला पढ़ते हैं इसका होगा साइन ए कॉस बी माइनस कॉस ए साइन बी अच्छा फिर cos A plus B का फॉर्मूला पढ़ते हैं इसका फॉर्मूला होता है cos A cos B minus cos sin A sin B अच्छा ध्यान दीजिए बच्चो जो cos A plus B का फॉर्मूला है ना उसे open करने पर बीच में minus आएगा ध्यान दीजिएगा ठीक है और जो cos A minus B वाला फॉर्मूला है उसमें आपका cos A cos B बीच में plus आएगा अपोजिट साइन याद रखना है कुछ बच्छे confused हो रहे थे लेकिन उन्हें में याद दिला दूँ कि अगर cos वाले content में plus है तो minus आएगा और minus है तो plus आएगा ठीक है इस तरीके से याद करना है फिर हमने 10 A plus B का फॉर्मूला पढ़ा था क्या 10 A plus 10 B upon 1 minus 10 A 10 B फिर हमने 10 A minus B का फॉर्मूला पढ़ा था 10 A minus 10 B upon 1 plus 10 A 10 B ठीक है अच्छा फिर हमने cot A plus B का पढ़ा था हमने cot A plus B का क्या है बच्छो cot A plus B का है cot B cot A minus 1 upon cot B plus cot A फिर cot A A-B का क्या पढ़ा था हमने हमने पढ़ा था बच्चो क्या cot B cot A plus 1 upon cot B minus cot A हमने ये पढ़ा था तो प्यारे बच्चो formula revise कर लेना और अपनी copy में उसे एक अच्छे से notes बनाते हुए चलना क्योंकि बच्चो अब ये धीरे-धीरे complicated होना शुरू होगा ठीक है चलिए तो आज शुरू करते हम आज शुरू करते हैं एक नए type का formula एक नए type का formula जो अब आपके लिए धीरे-धीरे धीरे-धीरे ये क्या होता चला जाएगा बच्चो धीरे-धीरे आपके लिए ये अफ tough स्रेणी में भी जाएगा और interesting स्रेणी में भी जाएगा तो चलिए formula की शुरुवात करते हैं और उसी के साथ साथ कुछ question भी लेते चलेंगे ठीक है कुछ question भी साथ में साथ लेते चलेंगे चलिए शुरू करते हैं NCRT चलिए भाई शुरू करते हैं हाँ जी चलिए ये देखेंगे बच्चों क्या पढ़ने जा रहे हैं अब हम लोग असल में अब हम पढ़ने जा रहे हैं addition addition oblique subtraction to multiple यानि addition और subtraction में हमें content दिया गया होगा और हम उसको पहुचा देंगे कहां पे multiple में कहां पहुचा देंगे multiple में इसके बाद मैं half angle formula लूँगा धीरे धीरे देखते चलिए तो पहले तो ये देखें addition and subtraction to multiple में होगा क्या ये देखिए sign a plus sign b इस formula को बच्चों बहुत ध्यान से समझना मैं कहना क्या चाहता हूँ ये sign a plus b नहीं है sign a अलग plus sign b अलग मेरी वीडियो को अच्छे से देखिए trigonometry बच्चों खेल हो जाएगा ठीक है sign a अलग plus sign b अलग और क्या बन जाएगा ये 2 sign a plus b upon 2 cos a minus b upon 2 ध्यान से देखना बच्चों मैंने क्या कहा है आपसे इस चीज को अच्छे से समझ लो आप लोग क्या बताया मैंने कि अगर sign a plus sign b है तो रहेगा 2 sign a plus b upon 2 cos a minus b upon 2 और ये बात याद रखना a always greater than b अच्छा अब आता है आपके सामने फॉर्मूला sign a minus sign b अब देख लो क्या है पहले था sign a plus sign b अब है sign a minus sign b तो पता है क्या होगा बस इतना सा होगा जब minus है तो cos आगे और sign पीछे बस इतना सा फर्क बढ़ेगा अच्छा एक बात और बता दू ये a plus b upon 2 a minus b upon 2 ये अपनी जग़ा पे fix रहेंगे बस ये sign cos बदलते चलो ठीक है क्या करते चलो sign cos बदलते चलो अगर plus है तो sign आगे cos पीछे और अगर minus है तो cos आगे sin पीछे ये किसके केस में है sign a plus sign b sign a minus sign b के केस में ठीक है अच्छा अब आता है बच्चो cos a plus cos b अब अगर cos a plus cos b आता है तो आप लिखेंगे 2 cos a plus b और cos a minus b upon 2 ये ध्यान थे देना कि cos a plus cos b cos a plus cos b बराबर 2 cos a plus b upon 2 cos a minus b upon 2 तो प्यारे बच्चो हमने क्या देखा हमने ये देखा कि जब यहाँ पर दोनों cos हैं तो यहाँ पर भी दोनों cos होंगे ठीक है लेकिन कब जब बीच में होगा प्लस और अगर प्यारे बच्चो माइनस आ जाता है बीच में क्या जाता है माइनस तो वहाँ पर लगेगा माइनस का 2 और दोनों चीजे सेम क्या sin a plus b upon 2 और sin a minus b upon 2 क्या कोई भी समस्या है किसी बच्चे के सामने फिर से समझिए अगर sin a plus sin b है तो 2 sin a plus b upon 2 कोई mus b upon 2 मतलब अगर दोनों साइन के हैं तोлем साइन पहले कोईस बाद में और दोनों साइन के हैं और बीच में क्या है माइनस तो कोईस आगे साइन पीचे और प्लस है तो साइन आगे कोईस पीचे लेकिन अगर दोनों कॉस के हैं और बीच में है प्लस तो दोनों कॉस के होंगे और अगर दोनों कॉस के हैं और बीच में है माइनस तो दोनों साइन के होंगे लेकिन एक नई चीज और जुड़ गई इसमें टू कैसा होगा माइनस का तो ये चार फॉर्मले जल्दी से उतार लो, नोट कर लो और उसके बाद फिर हम लोग कुछ नए-नए कोश्चन्स करना शुरू करेंगे और उसका जादू देखेंगे और बच्चो ध्यान देख लिजिए इसको आपनी कॉपी में लिख कर हर समय सामने रखिए क्यों क्यों क्योंकि जब मैं ऐसे देखना भी है क्योंकि जब देखोगे भी और बोलोगे भी तो वो अपने आप दिमाग में फीड हो जाएगा और आपको फॉर्मूले चुटकियों में याद हो जाएगे ठीक है जिस तरह थैनोस ने चुटकी में पूरी दुनिया तबाह कर दी आप भी चुटकी में ट्रिग्नोमेटरी अराम से सीख लोगे ठीक है क्योंकि आप लोगों का दिमाग भी एक बहुत बड़ी चीज है जो की बड़े प्यार से एक एक फॉर्मुले को एक एक कोशन को बड़े अराम से हैंडल कर सकता है ठीक है तो आप लोगों को हार नी माननी है कोई भी बच्छा घबराएगा नहीं अगर उसे डर लग रहा है तो बस वो अपने माइंड में ये सोच ले कि एक लड़ाई है जो आपको हर हाल में जीतनी है ठीक है और इस लड़ाई के बाद आपको करोड़ो रुपे मिलने वाले है बस आप ये समझे लो अगर पैसों से प्यार है तो रुपे, किसी खेल से, किसी खाने से, किसी भी चीज से प्यार है तो बस अपने mind में समझ लो, इस चीज के बाद, इस question के बाद वही चीज मिलने वाली है और यही छोटे छोटे गोल सेट करते रहो, और आपको देखना, धीरे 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 आप उस चीज तक पहुंच जाओगे ठीक है, चलिए, तो यह उतार लिया होगा सभी बच्चों ने, नोट कर लिया होगा अब सभी बच्चों का टेस्ट होगा, कि भाई, लिप सिंग का, किस प्रकार के थे लिप सिंग भाई, कि अपने दिमाग में बिना देखे भी बोलो इसको ठीक है, अब मैं जब कोशन करवाँगा, तो कोशिश करना कि बिना देखे बोलें, और जब नहीं होगा, तो भाई, कॉपी में तो आपको देखना ही है, कॉपी हर समें अपने सामने रखें, अब मैं एक एक करके कोशन उठा रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा 3.33.3, चलिए, तो 3.3 का पहला कोशन उठाने जा रहा हूँ मैं, कौन सा कोशन उठाने जा रहा हूँ, कोशन नमबर बच्चो 16, अब ये मत कहना कि बीच में सार इतने सारे छोड़ दिया अपने, अरे एक कुछ भी नहीं छोड़ूँगा, एक एक चीज करा हूँगा, 2.3, ठीक है, एक वल टू माइनस साइन 2X, और अपन में, कौस 10X, कह रहा है, प्रूफ कीजिए, ठीक है, तो हाँ जी, प्रूफ कर देंगे, क्या चीज ये है, नकली से चीज जाए, लो जी, इस वेरी सिंपल, कोशन, नकली कोशन, ठीक है, ठीक है, अब देखो भई, आप कोशन में ऐसी जान डाल देनी है, ठीक है, कि कोशन देखा और सॉल्फ, बस हमारे नजरों के अंदर हर समय फॉर्मला घूमना चाहिए, कैसे, जैसे ही मैंने कॉस 9X माइनस कॉस 5X को देखा, तो मेरे नजरों में क्या घूमा, कॉस A माइनस कॉस B, अब अच्चो कॉस A माइ माइनस का 2, कॉपी में देख रहे हूंगे आप, साइन, A प्लस B अपॉन टू, साइन, A माइनस B अपॉन टू, कितने बच्चो के दिमाग में ये फॉर्मला घूमा और उन्होंने लिख भी दिया, मोशली बच्चो ने लिख दियोगा, मैं विश्वास है मुझे पूरा गया होगा, कि जब दोनों साइन के और माइनस हो, तो होता है 2, माइनस की वज़े से कॉस पहले, A प्लस B, और साइन बाद में, A माइनस B, क्या, मोशली बच्चो ने और सभी बच्चो ने, क्या यही पुट किया है, मुझे पूरा विश्वास है किया होगा, ठीक है, अच् जा किया, बच्चा क्या, माइनस, साइन, 9 और पांच कितना होता है बच्चो, 9 और 5 होता है, 14x, और 9 में से 5 जाएगा, तो कितना है गा, 4x, गुग बाद में, 10, 2 से कटा 7, 2 से कटा 2, 2 से کटा 7, क्या बच्चा, माइनस का साइन 7X और साइन 2X ये क्या बच्चा कॉस्ट 10X साइन 7X तो अब क्या दिख रहा है साइन 7X से साइन 7X कट गया, लो जी प्रूफ हो गया देखो जरह वह प्रूफ है इसी, बताओ बोला था ना चुटकियों में बच्चों का खेल है दिमाग के तैनो, कि भाई, कोई भी चीज आ गई, तो बस खतम कर दोगे उसको अपने सामने से, हाँ भाई, कौन सा नुमेरिकल है, ले आओ, ठीक है, R.D. सर्मा है, ML. अगरवाल है, N.C.R.T. है, सब लपेट देंगे, लेकिन, धीरे, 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 इस्टोन एक बार में तो हासिल नहीं कियते न, धीरे, धीरे, तो बस, उसी भासा में समझ जाओ, कि धीरे, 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 हम लोग मैथ में ताकतवर बनते चले जाएंगे, एक एक कोशन लेके, तो फटा-फट वीडियो पोज़ करके, इसको नोट कीजिए, फिर मैं अगले कोशन की तरफ चलता हूँ, और नेक्स कोशन है, आपके सामने, मुझे अमीद है, आपने नोट कर लिया होगा, और नेक्स कोशन है, आपके सामने, सेवन्टीन, यह मैं नहीं कराऊंगा बई, यह आपको खुद करना है, ठीक है, विखको सेम कोशन है, यह आपको खुद करना है, उसके बाद कोशन नमबर, कोशन नमबर 18 भी आपको खुद करना है, 19 भी खुद करना है, ठीक है, 20 नहीं करना आपको, 17, 18, 19, यह आपको खुद करना है, question number 21 करा रहा हूँ है ठीक है 21 करा रहा हूँ है 21 ठीक है यह यह काम करते है 21 से पहले हम लोग करते है 15 21 से पहले क्या करते हैं 15 कैसे करेंगे देखो caught 4x sin 5x plus 3x sorry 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 sin 3x equal to caught x sin 5x minus sin 3x चलो भाई solve करते हैं चलो हमें यह proof करना है लेकिन proof के अंदर हम कुछ ऐसे छेड़ा खानी करेंगे कि भाई हमारे question पर कोई फर्क भी ना पड़े और हम इसको easily solve भी कर लें तो वो कैसे होगा बच्चो देखो sign वाले पार्टी एक तरफ दिख रही है और caught वाली भी दोने तरफ दिख रही है तो काम करो sign वाले को एक तरफ करो caught वाले को एक तरफ करो तो कैसे करेंगे देखो ज़रा sign 5x plus sign 3x इधर है अच्छा ये हिस्सा बच्चो caught के साथ multiply कर रहा है तो इधर आके क्या करेगा divide करेगा ठीक है caught x अब caught 4x इसके साथ क्या कर रहा है multiply तो इधर आके क्या करेगा बच्चो जल्दी बोल दीजिए divide तो देखो question आपके लिए कितना simple बन गया बन गया की नहीं बन गया उसके बाद अब तो आप धुरंदर होई आपसे बड़ा कोई बास सहा है नहीं चुटकियों मैं खेल खेल जाओगे क्या यहां से उठाएंगे left hand side लगाएंगे formula sin A plus sin B तो क्या होता है 2 by plus है तो sin पहले sin पहले cos बाद में अब यहां पे sin A minus sin B तो minus आगिया तो cos पहले और sin बाद में चलो वाई game शुरू करें 2 से 2 cancel sign 5 और 3 8X जानते हो ना PUBG में 8X मिल जातो car 98 से कर देतो ना खेल बस वाई से हाँ बई उसके बाद थोड़ा नीचे लिखता हूं इसको है न sign 8X upon 2 8X बोलते ही खुस हो जाते है बच्चे बिल्कुल क्यों बई 2X upon 2 उसके बाद cos फिर से 8X और यहाँ पे यह 2X 2X मा मज़ा नहीं आता है ना भई यह कट गया 4X M416 में लगती है कट गया 4X 2 से 2 कट गया यह red dot 2 से 2 कट गया holographic यही है न सारे PUBG वाली भासा में तो मैं अराम समझ मा आ जाती होगी तो यह sin 4X cos X cos 4X और यह सोरी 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 एक मिन पे चोगलती कर दी है यहाँ साइन आएगा ठीक है sin X ठीक है तो लीजिए अब कहोगे सर यह तो भजगे हमें तो कौट तक पहुँचना था यह क्या हो गया तो लो जी cos X upon sin X क्या होता है कौट एक्स लो जी कौट एक्स तक पहुचा दिया तो जब कौट एक्स तक पहुचा दिया तो कौट 4X तक भी पहुचा देंगे कैसे अजी जो 10 4X होता है वो 1 upon में कौट 4X होता है हाँ की ना फॉर्मुला पढ़ा दिया था और साथ में कौट X मंटिप्लाई कर दो कौट X upon कौट 4X hence प्रूवड ठीक है पब जी में विनर विनर चिकन डिनर तो चलिए और जो लोग वेज है उनका पनीर डिनर ठीक है जी तो करिए इसको फिर next question करते है question number 21 चलिए तो एक next question देखते है वैसे तो मैंने 21 बोला था लेकिन मैं 11 करवाओंगा कौन से करवाओंगा question number 11 पहले करवाओंगा फिर 21 करते है अच्छा अब मेरे सारे फौजी भाई खुश तो हो गए होंगे कि हाँ जी अब हमें समझ में आने लग गया है सही बात है चलिए तो अब हम अपने फौज को थोड़े आगे लेके चलते हैं एक नए पढ़ाओ पे लेके चलते है पढ़ाओ क्या मतलब बस उसी में थोड़े digit change है ठीक है अब देखिए अगर आप इस question को देखेंगे तो अब तक आपको समझ में आ गया होगा कि आपको क्या करना है आपको सिर्फ एक छोटा सा formula अपलाई करना है क्या है वो cos A minus cos B लग रहा है अब ये इतना बड़ा देखने में लग रहा भाई ये क्या हो गया तो एक काम करो ना left hand side के अंदर हम let करने से कब चूके है भाई सही बात है हमने पूरे math में पूरी जिन्दकी क्या क्या let ही तो क्या है और वो क्या let क्या है 3 pi by 4 plus x को a let कर लेंगे और 3 pi by 4 minus x को b let कर लेंगे तो ये कुछ ऐसा बन जाएगा cos a और ये बन जाएगा cos b और आपको तो अच्छे से पता है cos a minus cos b क्या होता है बताओ minus का 2 sin a plus b upon 2 sin a minus b upon 2 ठीक है चलिए minus का 2 sin हंजी a कितना है 3 pi by 4 plus x b कितना है 3 pi by 4 minus x upon 2 sin a कितना है 3 pi by 4 plus x minus अच्छा देखो अब minus आगे है न तो अब बच्चो पहले ब्रैकिट लगा लेना ये गलती बहुत बच्चे करते है मैंने कई बार देखा है ठीक है बच्चो एक बात याद रखना ये ब्रैकिट जो होता है ठीक है क्योंकि ये हमें बहुत अच्छे से गार्ड करता है क्यों बच्चो क्योंकि अगर ये ब्रैकिट नहीं लगाते है न तो हमसे एक minor सी mistake हो जाती है और उस minor सी mistake से हम लोग क्या हो जाते है भई नॉक आउट हो जाते है आराम और अच्छे से समझ में भी आएगा तो आपने बच्चों ये ब्रैकिट लगाया अब ब्रैकिट के बाद जो आपका B है ये लीजिए ठीक है अब देखिए ब्रैकिट ये आपके साथ करेगा क्या ये करेगा ये देखिएगा चलो यहां तो ये प्लस का ये माइनस का कट गया ये पता है एक्स है काट दिए ठीक है तो भई 3 पाइब आए 4 प्लस 3 पाइब आए 4 क्या बनेगा 4 4 एलसियम 4 जब नीचे सेम तो उपर भी सेम अपन में 2 साइन हाँ जी अब देखिए करेगा क्या ये 3 पाइब आए 4 प्लस X ये जो माइनस है ना अंदर जाएगा अब तो ये क्या करेगा इसको करदेगा माइनस का यानि प्लस वाली चीज़ को करदेगा माइनस और माइनस वाली चीज़ को करदेगा प्लस क्या मेरे किसी बच्चे को कोई दिक्कत अब देखे 3 pi by 4 से 3 pi by 4 cancel बचा क्या minus 2 sign 3 3 6 pi अब अच्चो ये 4 नीचे आ जाएगा 4 in 2 में 2 ठीक है और ये बच गया sign x plus x 2x upon 2 तो 2 से 2 cancel 2 से 6 cancel तो 3 क्या बन गया ये ये बन गया आपका minus का 2 sign 3 pi by 4 वा साथ में sign x और मेरे सारे बच्चों को ये पता है कि जब भी pi के नीचे 4 6 या 3 आ जाए तो हम उसे क्या करते है separate तो चलिए करेंगे separate pi minus pi by 4 कुछ ऐसे ही बनेगा क्योंकि 4 बन जा 4 4 में से बन गया 3 अच्छा अब जल्दी से बता दो हंजी pi minus यहां होता है pi pi में minus करेंगे second quadrant second में sin की value positive लेकिन pi है no change तो sin pi by 4 और sin x तो minus का 2 sin pi by 4 की value 1 by root 2 अच्छा अच्छा अब यह minus 2 अच्छा एक बाद बताओ क्या मैं 2 को root 2 into में root 2 लिख सकता हूं ठीक है हां की ना और upon में 1 by root 2 और root 2 से root 2 cancel तो बचा क्या minus का root 2 sin x hence approved देखो कितना simple है है ना simple है बिल्कुल बच्छो का खेल तो बस फौजी हो लग जाओ काम पे और शुरू कर दो ठीक है चलिए इसको जल्दी से note कीजिए ठीक है फिर मैं आपको next कराता हूं question number 21 अब फिर हम आगे formula में बढ़ेंगे half angle formula चलिए बच्छो तो question number 21 question number 21 cos 4x plus cos 3x plus cos 2x sin 4x plus sin 3x plus sin 2x और प्रूफ करना है cos 3x के चलिए तो शुरू करते हैंगे हाँ जी बच्छो क्या प्रूफ करना है cos 3x अच्छा cos होता क्या है cos upon a sign तो हाँ जी हमारे पास है cos upon a sign तो जब cod 3x है तो मुझे चाहिए क्या cos 3x upon a sign 3x यही चाहिए ना समझ मारी बच्छो बच्छो अगर हमें cos 3x चाहिए तो हमें उसे कैसा बनाना पड़ेगा हमें बनाना पड़ेगा cos 3x upon a sign 3x लेकिन एक समस्या है क्या समस्या है कि इसके अलावा यह दो चार और है और इन दोनों चारो को जितनों को भी है इनको हमें क्या करना पड़ेगा remove करना पड़ेगा और इसे separate करना पड़ेगा तब जाके हमारे पास यह answer आएगा तो चलिए सुरू करते हैं एक काम करते हैं cos 4x cos 3x को side करो cos 2x इसको एक साथ रखो cos 3x को side करो sin 4x sin 3x इसको एक साथ रखो और sin 3x को sorry 2x को एक साथ रखो और sin 3x को side करो क्यों करो side आप पता कर चुके है इसलिए करेंगे हम लोग side से क्योंकि हमें answer में last में cos 3x upon sin 3x साथ चलिए अब अगर आप गौर से देखेंगे बच्चो हम left hand side में क्या कर रहे हैं हम cos A plus cos B बनता हो दिख रहा है आपको यहां पे क्या बनता हो दिख रहा है cos A plus cos B बनता हो दिख रहा है तो लगाइए हाँ जी cos A plus cos B का फॉर्मूला 2 cos A plus B upon 2 cos A minus B upon 2 यही है यही है ना बच्चो अच्छा sin A plus sin B दिख रहा है यह बनता हुआ sin A plus sin B क्या बनेगा जब भई बीच में plus हो तो sin पहले और cos बाद में है और साथ में क्या है sin 3x चलिए अब क्या करेंगे यह बन जाएगा अपना 2 cos 4 और 2 6x बटा 2 cos 4 में से 2 गया 2x बटा 2 plus cos 3x upon 2 cos sorry 2 sin 6x बटा 2 cos 4x बटा 2 plus sin 3x ठीक है clear अच्छा इस 2 से 6 को काटेंगे 3 इस 2 से 2 काटेंगे इस 2 से 6 काटेंगे 3 2 से 4 काटेंगे sorry sorry यहां भी 2 ही आएगा sorry sorry 2 से 2 काटेंगे ठीक है अच्छा अब बच्चों यह कैसा बन जाएगा अब यह कुछ ऐसा बन जाएगा 2 cos 3x cos x plus cos 3x और नीचे क्या बन जाएगा 2 sin 3x cos x और plus में sin 3x अच्छा यहां तक बन जाएगा देख सकते हो कटने के बाद यहां तक अच्छा कितने बच्चे कह रहे हैं कि 2 से 2 काटो cos x से cos x काटो कितने बच्चे कह रहे हैं mostly बच्चो ने हां कर दी होगी जबकि बच्चो आप ऐसे नहीं कर सकते आप ऐसे नहीं कर सकते देखो जो बच्चे basic मजबूत है वो तो कभी ऐसी गलती नहीं करेंगे लेकिन जिन बच्चों का basic मजबूत नहीं है क्यों नहीं काट सकते क्योंकि बच्चो मैंने आपको क्या बताए था छोटी क्लासों में भी आप लोगों ने सीखा है कि इस तरीके से काटने के लिए बीच में पहले देख लो कि क्या लगा हुआ है अगर ये ऐसे होता ना ये होता ही नहीं तो काट सकते थे लेकिन बच्चो आप देख रहे हो कि बीच में प्लस या माइनस अगर लग गया है तो फिर नहीं काट सकते हैं हाँ अगर मंटिप्लाई लगा होता तो हम काटते हैं लेकिन बच्चो अगर प्लस या माइनस में कुछ भी लगा होता है तो आप ऐसे नहीं काट सकते हैं उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा आपको common लेना पड़ेगा तब कर सकते हो तो आप उपर से काम कीजिए उपर से cos 3x common आ रहा है और बीचे बचा 2 cos x और इसकी जगा पे 1 और नीचे से क्या common आ रहा है sin 3x और यहाँ क्या बचा 2 cos x और यहाँ से पूरा sin 3x निकल गया तो बचा क्या 1 अब देखो अब ये और ये multiply कर रहे है ये और ये multiply कर रहे है तो ये पूरा इस पूरे से कट जाएगा क्यों? क्योंकि आपस में क्या चल रहा है inके? multiply क्या चल रहा है multiply तो बचा क्या cos 3x upon sign 3x तो आपको अच्छे से पता है कि cos upon sign क्या होता है cos 3x पले पड़ा clear हुआ अच्छे से ठीक है तो इसको note कीजिए फिर इसके बाद आप लोग मुझे question number 14 करके दिखाएंगे question number 14 आपको घर से करने के लिए दे रहा हूँ तो question number 14 दे दिया है मैंने आपको करने के लिए और कौन कौन से दे दिया है को मैं बता दे दूँ question number 14 दिया है 17 दिया है 18 दिया है 19 दिया है तो फटा फट note कीजिए इसके बाद आप formula पढ़ना शुरू करेंगे ठीक है half angle formula जल्दी note कीजिए से फटा फट फुर्ती से तो लीजे बच्चो अब हम लोग half angle formula जो की इस trigonometry का सबसे बड़ा पार्ट और सबसे important पार्ट है ठीक है half angle formula ये आपके लिए एक नई तरीके से नए रंग रूप से आएगा जिसके लिए आपको काफी समझना भी पढ़ेगा काफी सोचना भी पढ़ सकता है क्योंकि अब तक आपने इन formula के बारे में कुछ भी जाना नहीं है तो अब हम लोग धीरे धीरे एक एक करके इन formula के बारे में जानना सुरू करेंगे और पढ़ना सुरू करेंगे तो आज मैं सिर्फ आप लोगों को formula लिखवा रहा हूँ उसके बाद आप घर पे इसको अच्छे से नोट कीजिए उतारिए और उसके बाद लिखने के बाद इसे तीन से चार बार पढ़कर पढ़ने के बाद आप इसे लिख के भी देखे बिना देखे ठीक है मतलब आप लोग एक बार लिख लेजिए पढ़ लीजिए उसे सजी से समझ लीजिए उसके बाद आप क्या करेंगे उसके बाद आप लोग उसे बिना देखे लिक के देखेंगे और फिर analyze करेंगे आपने कहां कहां पर गलती पर कि ऐसे 2-3 बार करेंगे तो आपको formula याद हो जाएंगे तो क्या है वो half angle formula आईए चीखते हैं angle formula half angle formula half angle formula तो चलिए सबसे पहले आता है sine 2 x ठीक है बच्छो सबसे पहले आता है आपका sin 2x तो इसका formula होता है 2 sin x cos x इसी का second part होता है sin 2x का एक formula और होता है वो होता है 2 tan x upon 1 plus 10 square x अच्छा अब इसका नाम क्यों पढ़ा half angle formula तो आप जड़ा देख सकते हो यहाँ पर जब 2 है तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि angle कितना हो गया 1 1 2 है तो angle कितना हो गया 1 1 अगर माल लीजिए यहाँ पर 2 की जगा 4 होता तो यहाँ पर क्या हो जाता 2x 2x समझे रहे हो और माल लो माल लो यहाँ पर 6 होता तो क्या हो जाता 3x 3x मेरी बास समझ मारी है सबी को मतलब जो भी होगा ना तो उसका half हो जाएगा 5 होता तो क्या हो जाता 5 by 2x 5 by 2x इस तरीके से मतलब half angle formula का मतलब ही यही है कि आप angle का क्या कर देंगे half कर देंगे ठीक है तो अभी फिलाल मैं simple content में लिख रहा हूँ जब questions आएंगे तो धीरे धीरे हम उसको और mature करेंगे चलिए अब आता है formula number 2 का part first जिसे हम कहेंगे cos 2x के लिए cos 2x का formula बनेगा cos square x minus sin square x क्या बन गया cos square x minus sin square x highly important बहुत ज़्यादा important formula क्यों? क्योंकि इसके एक formula से अभी आपको मैं 4-5 formula बना के दिखाऊंगा कैसे? लीजिए शुरू करते हैं कहानी part number second अच्छा अब मुझे एक simple सी बात बताओ identity के हिसाब से क्या मैं cos square x को 1 minus sin square x लिख सकता हूँ याद है? identity में sin square x क्या बन गया? 1 minus sin sin 2 sin square x तो बच्छों cos 2x का एक formula क्या बना? एक formula तो ये है cos 2x is equal to cos square x minus sin square x और एक formula ये है 1 minus 2 sin square x कैसे बना? cos square को change करके एक थर्ड formula और देख लो cos 2x का formula एक और है अच्छा cos 2x का formula एक और है क्या formula है? ध्यान से देखिएगा हाँ जी पहले किसको change किया था? cos को अब cos को change मत करो अब sin को करो sin square x किसके बराबर है? 1 minus cos square x के बराबर तो क्या बन जाएगा? cos 2x cos square x minus 1 minus minus plus का cos square x तो cos 2x का नया formula हाजी रहे एक और एक 2 cos square x minus 1 ये लो cos का formula एक और आगे आपके सामने क्या आया? cos 2x बराबर 2 cos square x minus 1 ठीक है? एक formula और है cos का वो भी देख लो तो fourth formula cos 2x का क्या है formula? 1 minus 10 square x upon 1 plus 10 square x एक formula ये भी है ठीक है? ये 10 के term में है तो cos के हमने कितने formula पढ़ लिए बच्चो? cos के हमने 4 formula पढ़ लिए है ठीक है? चलिए अब आता है भाई next 10 में जाएंगे हम लोग 10 2x का एक ही formula है क्या? 210 x upon 1 minus 10 square x ध्यान से देखिएगा क्या बता है बने? जो आपके पास sin 2x का formula है सेम वही formula 10 2x का है बस फर्क क्या है बच्चो? फर्क इतना ही है कि sin वाले में नीचे plus लगा हुआ है और 10 वाले में नीचे minus लगा हुआ है इन सब बातों को ध्यान से देखना बच्चो? ठीक है? यह बहुत जरूरी है और इसमें अगर mistake हो गई तो विच्चो गलती फिर आपके number कटने चांसी हो जाएंगे तो इसलिए sin 2x में नीचे plus है जबकि sin 2x में नीचे minus है ठीक है? अच्छा और formula है और formula लिखवाते हूँ भी टैंसल मुदलो भी तो बहुत है formula और दीरे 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 हम सब पढ़ लेंगे a to z सारे ठीक है? चलिए अब आगे बढ़ते हैं ठीक है? अब आगे बढ़ते हैं कुछ नए formula की तरफ ठीक है? आगे अब क्या है? एक fourth formula है क्या भई? sin 2x minus sin 2y एक formula यह है sin square x minus sin square y बच्चो अगर याद होगा आपको क्या याद होगा? आप लोगों ने a square minus b square पढ़ा है न क्या बनाते हैं आप इसे? a minus b a plus b तो बस sin square x minus sin square y बराबर क्या है बच्चो? क्या बनेगा? जल्दी बोलो sin x minus y sin x plus y मतलब a minus b a plus b बस यह होगा बाकी सब कुछ save है ठीक है बच्चो? कोई परिशानी? चलो अब आता है formula number 5 formula number 5 क्या है? अच्चा यह थोड़ा unique है formula sin 3 x sin 3 x इस formula में आपको क्या रियाद रखना है? बच्चो यह formula आपका कुछ इस परकार का है 3 sin x minus 4 sin cube x ठीक है? यह cube है ठीक है? यह दियाद नखना अब इसी में एक formula और है cos का cos cube x वो क्या है? 4 cos cube x minus 3 cos x बस उल्टा सीधा हो जाएगा यह ठीक है? देख रहे हो पलट गये ठीक एक formula और है वो भी बता देता हूँ अब बोदोगे कितने formula करा रहे हूँ बस बच्चे एक और देख लो उसके बाद 6-7 formula हो रहे हूँ बाद में देखेंगे एक है 10 3 x is equal to 3 10 x minus 10 cube x upon में 1 minus 3 10 x ठीक है? अच्छा यह formula ना इतना important नहीं है ठीक है? इससे related जो questions आते हैं बहुती rare आते हैं बहुती कम आते हैं आज तक तो मैंने बहुती बहुत कम बार देखा है बाकी यह दोनों बहुत important है ठीक है? तो यह सारे formula आप लोग note कर लीजिए अच्छे से इसकी practice कीजिए ठीक है? फिर इन सारे formula पर इन सारे के सारे formula पर हम लोग next class में बात करेंगे और इन सभी questions को जितने भी अब हमारे रह गए हैं 3.3 में मैं next class में उसे खतम करा दूँगा और साथ ही miscellaneous के questions पर भी आगे बढ़ेंगे आप काओगे साथ 3.4 का आँगे तो answer मतलो करेंगे सब लेकिन sequence से कैसे करेंगे sequence से तो बच्चो ये कर लीजिए फटा फट ठेक है और इसी के साथ आप लोग video pause करके अपना ये note कर लीजिए ठेक है और इसी के साथ next class में हम लोग मिलते हैं ठेक और नए questions के साथ और नए formula के साथ तो चलिए आज की class यहीं खतम करते हैं